तो चलिए स्टूडेंट, आज आपको बहुत सारे लेटेस्ट अपडेट देंगे जो कि आप कंटिन्यू मैसेज के माध्यम से, कमेंट के माध्यम से एक ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं एग्जाम लॉक कर लेकर, क्योंकि अब आपके जो रिजल्ट हैं नालेट ने ऑफिशियली 18 मार्च को डिक्लेयर कर दिए हैं। अब आपके सिर्फ एक ही क्वेश्चन जो है कमेंट और मैसेज पे आ रहे हैं कि सर एग्जाम लॉक कब होंगे, पेपर लॉक कब से होंगे, एग्जाम की डेट क्या रहने वाली है, इसको लेकर। तो देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, वेबसाइट पर अगर हम जाएंगे नालेट की तो यहाँ पे अभी कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको नहीं दिखाई दे रही होगी, ना ही आप जब प्रोफाइल में लॉगिन कर रहे होंगे वहाँ पे भी कोई नोटिफिकेशन आपको एग्ज़ाम लॉक को लेकर अभी नहीं आई है। ठीक है, इसका मतलब कि अभी आपके जो है एग्ज़ाम लॉक नहीं हो रहे हैं। बहुत से इंस्टीट्यूट वाले जो टीचर्स हैं वो आपके बच्चों को मैसेज करके या कॉल करके बोल रहे हैं कि जो 31 मार्च की यहाँ पे डेट आपको दिखाई जा रही है ये आपकी लास्ट डेट है एग्ज़ाम लॉक करने की। तो देखिए ये आपकी एग्ज़ाम लॉक करने की लास्ट डेट नहीं है, वो आपसे पहले ही आपसे वो फ़ीस कलेक्ट कर लेते हैं एग्ज़ाम लॉक को लेकर, लेकिन वो सबमिट तभी कर पाएंगे जब आपकी एग्ज़ाम लॉक की डेट स्टार्ट होगी। ठीक है, तो एग्ज़ाम लॉक अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, कब तक होंगे अभी आपको बता भी देते हैं। तो यहाँ पे जो नोटिफिकेशन दी गई है वो न्यू एडमिशन वालों की है। देखिए यहाँ पे लिखा है न्यू रजिस्ट्रेशन, ठीक है, रजिस्ट्रेशन के, ना कि एग्ज़ाम लॉक पेपर लॉक के। तो 31 मार्च लास्ट डेट नहीं है आपके पेपर लॉक करने की, ये अपने दिमाग से निकाल दें, अभी स्टार्ट नहीं हुई है। ठीक है, अब कब स्टार्ट होगी तो चलिए ये भी देख लेते हैं। तो देखिए 18 तारीख को जो है आपके रिजल्ट डिक्लेयर हुए हैं। तो यहाँ से अगर हम काउंट करें और 31 जो है आपकी लास्ट डेट है न्यू एडमिशन करने की, तो जैसा कि हमारा अनुमान है वो अप्रैल के अप्रैल के फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक में नालेट हो सकता है प्रोफाइल को आपकी अपडेट करके पेपर लॉक का ऑप्शन आपकी प्रोफाइल में अपडेट कर देगा, उसके बाद आप लॉक कर पाएंगे। तो हो सकता है एक तारीख से लेके 15 अप्रैल के बीच में आपको देखने को मिल जाए। अगर डिले होगा तो सेकंड या थर्ड वीक में देखने को मिल जाएगा, लेकिन अप्रैल में पूरा पूरा चांसेस है कि आपको जो है पेपर लॉक करने का ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, और जिसके एग्जाम आपके होंगे जुलाई में होंगे तो उसकी डेट अभी कंफर्म नहीं है, जब डेट आएगी आपकी अप्रैल में या हो सकता है मई में, अप्रैल लास्ट तक हो सकता है डेट भी आपको डिक्लेयर कर दी जाए। काफ़ी फास्ट नालेट ने इस बार रिजल्ट आपका डिक्लेयर किया है, जैसा कि उन्होंने 25 तारीख के बाद का बोला था, उससे पहले आपको मिल गया है। तो कुछ सारी डाउट्स हैं, जैसे कि ओ लेवल के एग्ज़ाम लॉक कब से होंगे, तो मैंने आपको बता दिया एग्ज़ाम लॉक आपके होंगे अप्रैल के फर्स्ट या फिर सेकेंड वीक में हो सकते हैं। ठीक है, अप्रैल के फर्स्ट या सेकेंड वीक में हो सकते हैं। अगर फर्स्ट या सेकेंड वीक में नहीं हुए तो फिर थर्ड या फोर्थ वीक में कंफर्म आपके हो जाएंगे। ठीक है, इतना डिले नहीं होगा, नालेट आपको मई या जून में नहीं करवाएगा, तो उसके लिए बेफिक्र रहें, अभी आपके नहीं हो रहे हैं।
उसके बाद जो है एक क्वेश्चन बहुत आ रहा है, फेल स्टूडेंट जो हैं तो क्या वो थ्योरी और प्रैक्टिकल के दोनों एग्जाम उनको देने पड़ेंगे? जी हाँ, जो भी बच्चे फेल हुए हैं, मान लीजिए एम थ्री में आप फेल हुए हैं तो एम थ्री का आपको थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल आपको फिर से पेमेंट करके एक हज़ार रुपीज़ आपको जुलाई में देना पड़ेगा, ठीक है। और ये कब भरे जाएंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया अप्रैल में ही आपके ये स्टार्ट होंगे, ठीक है। ओल्ड स्टूडेंट को सारे एग्ज़ाम देने होंगे, तो देखिए ओल्ड स्टूडेंट हो या न्यू स्टूडेंट हो, जो एग्ज़ाम आपने पहले पास कर लिए हैं वो आपके नहीं होंगे। मान लीजिए आपने ओल्ड सिलेबस से एम वन are four का एग्ज़ाम पास कर लिया है तो आपके बचे हुए तीन एग्ज़ाम जो होंगे वो आपको देने पड़ेंगे। किस मॉड्यूल से? M one sorry M two R five ये आपको देना पड़ेगा, एम थ्री आर फाइव आपको देना पड़ेगा और एम फोर आर फाइव देना पड़ेगा थ्योरी विद प्रैक्टिकल के साथ, ठीक है। तो जो भी एग्ज़ाम आप पास कर चुके हैं वो आपको दोबारा नहीं देने होते हैं। उसके बाद देखिए ओ लेवल से ओ लेवल या ए लेवल या बी लेवल आपका जो है रिजल्ट जनवरी वाला डिक्लेयर हो चुका है, जनवरी 2024 का। और बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिनका जनवरी 2024 में रजिस्ट्रेशन जो है वो एक्सपायर हो गया है, तो उस केस में आप क्या करना है, तो जिनका भी रजिस्ट्रेशन एक्सपायर हो गया है वो 31 मार्च से पहले जा कर के अपनी प्रोफाइल में लॉगिन करके री रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, ठीक है। 31 मार्च के बाद नहीं होगा, 31 मार्च आपकी जो है लास्ट डेट है वो किस किस की है, न्यू एडमिशन लेने की है, री रजिस्ट्रेशन करने की है, ओ ओ लेवल पास कर चुके हैं तो ए लेवल में ट्रांसफ़र करने की है, ए लेवल पास कर चुके हैं तो बी लेवल में ट्रांसफ़र करने की है, और एकदम फ्रेश एडमिशन लेना है, एक भी बार आपने एग्जाम नहीं दिया है ओ ए बी सी लेवल में तो भी आप करा सकते हैं इकतीस मार्च से पहले। ये डेट हो सकता है अपडेट की जाए, हो सकता है ना भी अपडेट किया जाए, अभी कोई कंफर्मेशन नहीं है फिलहाल। यहाँ पे आप देख सकते हैं दस अप्रैल लास्ट डेट है इंस्टीट्यूट वालों के लिए, जो बच्चे इंस्टीट्यूट से एडमिशन लेंगे उनके लिए दस अप्रैल है। जो बच्चे डायरेक्ट एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर डायरेक्ट ओ से ए लेवल में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उनकी जो लास्ट डेट है इकतीस मार्च है। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम आती है, जो बच्चे ओ लेवल अभी पास किए हैं चारों पेपर, उनके पास सर्टिफिकेट अभी नहीं होगा, तो बिना सर्टिफिकेट के आप जो हैं वो अप्लाई नहीं कर पाएंगे ए लेवल में, ठीक है। नहीं तो आपका ओ लेवल कैंसिल हो जाएगा। जब सर्टिफिकेट आपको मिल जाए तभी ए लेवल में ट्रांसफ़र करें, और जब आपको ए लेवल का सर्टिफिकेट मिल जाए उसके बाद ही आप बी लेवल में ट्रांसफ़र करें, चाहे भले ही आप जुलाई में एग्जाम ना दे पाएँ लेकिन सर्टिफिकेट आने के बाद ही करें। या तो फिर आप नालेट से कंफर्मेशन ले सकते हैं कि हमारे चारों पेपर कंप्लीट हो गए हैं और इकतीस मार्च लास्ट डेट है और हम ए लेवल में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो क्या हम बिना सर्टिफिकेट के ले सकते हैं कि नहीं। तो आप इस रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट पे मैसेज करके या फिर थ्योरी डिपार्टमेंट पे मैसेज करके आप इसकी जानकारी ले सकते हैं। और सर्टिफिकेट डिपार्टमेंट पे भी आप मैसेज कर दीजिएगा, जिससे कि आपका सर्टिफिकेट इकतीस से पहले अगर जारी हो जाएगा तो ईजिली आप जो है ए लेवल में ट्रांसफ़र कर पाएंगे, ठीक है। तो ये है सिंपल सा तरीका, हमने आपको बता दिया। तो ये लगभग सारे ही इंपॉर्टेंट अपडेट जो है हमने आपको दे दिए हैं। अब बात कर लेते हैं जो बच्चे PROJECT SUBMIT कराना चाहते हैं या सबमिट नहीं हुए हैं। तो मैं आपको दिखाना चाहूँ विद प्रूफ के साथ एक दिन में जो है PROJECT SUBMIT हुए हैं हमारे स्टूडेंट के। आप देख सकते हैं यहाँ पे PROJECT सबमिटेड शो हो रहा है और इनका जो प्रोजेक्ट है 18 मार्च को भेजा गया था और नाइलेट ने 19 तारीख को इसको अपडेट कर दिया, यानी कि 24 आवर में जो है PROJECT SUBMIT हुए हैं। ठीक है, तो कंटिन्यू डेली बेसिस पे PROJECT SUBMIT किए जा रहे हैं। जो भी बच्चे PROJECT SUBMIT कराना चाहते हैं वो 7007659485 पे मैसेज करके रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपको डिटेल में सेंड करना होगा। आपकी पेमेंट प्रोफाइल से की जाएगी, उसकी स्क्रीनशॉट आपको दी जाएगी और आपका PROJECT SUBMIT कर दिया जाएगा। जिसकी लास्ट डेट हमने रखी है अपने पास ऑफ़र के अनुसार, यहाँ पे देख सकते हैं ऑफ़र अवेलेबल है 31 मार्च तक के लिए आपके लिए ऑफ़र है। होली का स्पेशल ऑफ़र आपके लिए चल रहा है। स्कॉलरशिप का अगर आपने नहीं अप्लाई किया तो ये वीडियो देख लीजिएगा। पासिंग मार्क्स सप्लीमेंट्री होता है कि नहीं होता है, कितना परसेंट पासिंग मार्क है, ये वीडियो अवेलेबल है, आप देख लीजिएगा। और प्रोजेक्ट से संबंधित अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो ये वीडियो अवेलेबल है। सर्टिफिकेट कब तक आएगा तो यहाँ पे वीडियो अवेलेबल है। रीटोटलिंग कराना है तो ये वीडियो अवेलेबल है। लगभग सारे टॉपिक हमने कवर कर दिए हैं। जो भी बच्चे जिस भी टॉपिक को जानना चाहते हैं यहाँ पे आके आप देख सकते हैं। इसलिए सारी इन्फॉर्मेशन 100% एक्यूरेसी के साथ विद प्रूफ के साथ आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो यही लेटेस्ट अपडेट है। एग्जाम लॉक आपके जो है अप्रैल में स्टार्ट हो सकते हैं, फर्स्ट या सेकेंड वीक में या फिर थर्ड या फोर्थ वीक में। ठीक है, अभी तो स्टार्ट नहीं होंगे क्योंकि अभी जो है नाइलेट रिजल्ट का काम करेगा और आपके न्यू एडमिशन का काम आपके चल रहे हैं। ठीक है, तो जैसे ही आएगा वो आपको प्रोफाइल में लॉगिन करके आप देख सकते हैं, वहाँ पे आपका शो करेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए हमने प्रोफाइल को लॉगिन कर लिया। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अभी जनवरी 2024 के टाइम टेबल का लिंक अवेलेबल है, जनवरी O level एडमिट कार्ड का लेके लिंक अवेलेबल है, नीचे आपका प्रैक्टिकल का लिंक अवेलेबल है और नीचे आपका जो रिजल्ट डिक्लेयर हुआ 18 को वो लिंक अवेलेबल है और इसके नीचे आएंगे तो आपका लिंक अवेलेबल है प्रोजेक्ट पेमेंट करने का। अभी यहाँ पे कहीं भी एग्जामिनेशन लॉक करने का, पेपर लॉक करने का कोई भी नोटिफिकेशन इस डैशबोर्ड में नहीं आ रहा है। इसका मतलब अभी आपके एग्जाम लॉक नहीं हो रहे हैं। ठीक है, तो जब वो लॉक होंगे तो आप कर पाएंगे। और न्यू रजिस्ट्रेशन करना है तो अप्लाई फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके आप यहाँ पे देखिए सेलेक्ट कर सकते हैं। अब देखिए मैं आपको इसीलिए कह रहा था, अभी मैं इस प्रोफाइल को दिखाता हूँ। अब देखिए इसमें जो है देखिए इनका चारों पेपर क्लियर है, अभी प्रोजेक्ट इनका पेंडिंग है। तो अगर अभी जाके ये जो है अप्लाई फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, तो अभी आपको नहीं करना है। जब आपके में चारों पेपर कंप्लीट दिखाए और सर्टिफिकेट हाथ में हो तो, तो ही आप जाके कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी वेट कर लीजिए, अभी आपके एग्जाम लॉक की डेट यहाँ पे अवेलेबल नहीं हुई है, जल्दी आपको देखने को मिल जाएगी।